ये देखिए, बहुत ही अच्छी सिकी है ये। अच्छा कलर भी इसमें आ गया है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनीषा। स्वागत है आपका cartdue kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं oats से बनने वाला बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये नाश्ता जो आज हम बना रहे हैं, इसमें यूज होने वाली सारी सामग्री आपके घर में आसानी से मिल जाएगी। इसके लिए जो सामान मैंने लिया है वो है एक कप OATS, लौकी आधा कप मैंने ली है, 50 ग्राम जितनी मूंगफली, एक दो बारीक कटे हुए प्याज, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, गरम मसाला, कसूरी मेथी, अमचूर और ये दो ब्रेड लिए हैं। साथ में लेंगे नमक, मिर्ची और हल्दी। सबसे पहले हम ब्रेड को मिक्सी में चलाकर उसका क्रम बनाएँगे और मूंगफली को भी हम मिक्सी में ही पीस लेंगे। ये ब्रेड को मैंने मिक्सी में चला लिया है, इसका क्रम्स बना लिया है और मूंगफली को भी मैंने दरदरा पीस लिया है। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले मिक्सिंग बाउल में हम oats डालेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे हाथ से, हल्का हल्का इसको गीला करना है, इसको ज्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा सा ही हमें डालना है, बस ये अच्छे से गीला हो जाए। इसमें पानी हम बहुत थोड़ा थोड़ा सा ही डालेंगे क्योंकि oats हमारे बहुत जल्दी गल जाते हैं। इसमें चार से पांच चम्मच का पानी लगा है, बस ये इतना टाइट हमें चाहिए होगा। अब इसमें हम डालेंगे लौकी जो हमने काटी थी, बारीक कटे हुए प्याज, हरी मिर्ची, ये मूंगफली का जो हमने पीसा था वो भी हम साथ-साथ मिलाएंगे और इसको मिक्स करेंगे। ये हमारा मिक्स हो गया है, लेकिन ये थोड़ा सा टाइट है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे हाथ में लेके, ज्यादा नहीं डालना है। ये देखिए, इस तरह का हमें चाहिए होगा। अब इसमें हम मिलाएंगे मसाले। इसमें थोड़ा सा मिलाएंगे नमक स्वादानुसार, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा अमचूर और साथ में ये कसूरी मेथी। सभी मसालों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे।
ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम लास्ट में ब्रेड क्रम्स मिलाएँगे, क्योंकि नमक डालने के बाद लौकी और प्याज दोनों ही पानी छोड़ते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम ब्रेड क्रम्स मिक्स करेंगे। एक साथ नहीं डालना है सारा, एक टाइट डो हमें बनाना है। ये डो हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। मैंने इसमें सारा ब्रेड क्रम्स मिला दिया है। ब्रेड क्रम्ब मिलाने के बाद एक बार नमक आप टेस्ट कर लीजिएगा, हो सकता है थोड़ा कम हो जाए। ये हमारा तैयार है। अब हाथों पे ऑयल ग्रीस करके इसकी हम tikiya बनाएँगे। ये हाथों पे थोड़ा सा ऑयल मैंने ग्रीस कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पोर्शन लेके इसकी हम टिक्की बनाएँगे। बहुत ही आसानी से बन जाती है अगर आपका डो सही है तो। ये देखिए, बहुत आराम से बन जाएगी। इसको आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। इसी तरह से मैं सारी tikiya बना के तैयार कर लूँगी। ये सभी tikiya हमारी बनके तैयार हो गई है। अब इसको हम तवे पे शैलो फ्राई करेंगे। तवा गरम हो गया है। अब इस पे थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और एक एक करके tikiya रखेंगे। इसको दो मिनट लो फ्लेम पे ही हम नीचे से सिकने देंगे, उसके बाद इसको टर्न करेंगे। इसके साइड्स में हम थोड़ा थोड़ा ऑयल डालेंगे। ये tikiya हमारी सिक गई है, अब हम इसको टर्न करेंगे। इसी तरह से थोड़ा सा ऑयल इधर भी साइड्स में हम लगाएँगे, नीचे की साइड। इनको भी थोड़ी सी देर हम सिकने देंगे। ये सभी tikiya दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है। ये देखिए, बहुत ही अच्छी सिकी है ये। अच्छा कलर भी इसमें आ गया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये सभी tikiya बनकर हमारी तैयार हो गई है। इसको हम सॉस के साथ, चटनी के साथ या फिर इस तरह से भी खा सकते हैं। इसको tikiya लेंगे, इसको हम तोड़ेंगे, थोड़ा सा इसमें मैश किया हुआ दही मिलाएँगे। और इस पे डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा जीरा। इस तरह से भी हम इसको खा सकते हैं। इसमें चाहे तो आप लाल चटनी या हरी चटनी भी मिला सकते हैं। ये रेसिपी आप जरूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.